हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम अगर आपका शरीर कमज़ोर है, वीक हो, अगर ताकत नहीं रही तो आप ये लड्डू सर्दियों में खाएं तो आपकी ताकत बढ़ जाएगी, आपके ब्रेन पावर और आपके न्यूट्रिशन, हड्डियों में जो कमजोरी है वो सारी दूर हो जाएगी इस तरह के लड्डू आप खाएंगे तो। तो इसके लिए हम यहाँ लेंगे, मैंने यहाँ पाव पाव सारी चीज़ें ली हुई हैं नट्स की। आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा लड्डुओं में। तो इस तरह से आप बनाओगे। हमारे यहाँ मोस्टली सर्दियों में इस तरह के लड्डू बनाए जाते हैं। तो मैंने कुछ नट्स इसमें, मतलब जो कुछ होते हैं कुछ मात्रा में मैंने इसमें कम करे हुए हैं। जैसे मैंने यहाँ किशमिश का यूज़ नहीं किया, अखरोट का यूज़ नहीं किया, क्योंकि मेरे बच्चे बहुत बेकार हैं, वो नहीं खाते हैं, तो मैं जो वो खाते हैं वो ही मैंने इसमें यूज़ किया है। तो मैंने सिर्फ यहाँ हम इसको रोस्ट करेंगे तो मैंने यहाँ सिर्फ यहाँ काजू यूज़ किया है, बादाम यूज़ किया है, मखाने यूज़ किया है। आप चाहो तो इसमें आप इसमें जो होते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं, किशमिश, अखरोट और जो भी मेवाए होते हैं जो भी, आप उसमें सब कुछ यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से हमारे यहाँ इसमें गोंद भी डालते हैं, तो गोंद बहुत ही अच्छा होता है हमारे शरीर के लिए, हेल्थ के लिए। आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी, थकान नहीं होगी। अगर आप गर्ल्स हो तो, लड़की हो तो उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि बच्चे होने के बाद जो वीकनेस हो जाती है ना लेडीज़ों में, लड़की लेडीज़ों के काम तो दिखते नहीं है, करती वो सारे दिन है, लेकिन उनका कुछ काम यू मतलब काउंट नहीं होता कि हाँ उनने किया, तो उन्हीं के लिए है खासकर तो ये ना। तो उसके लिए हम यहाँ घी लेंगे। आप इसमें घी कम यूज़ करें, मैंने यहाँ बेसन और आटा दोनों यूज़ किया है। आप चाहो तो इसमें बेसन बेसन ले सकते हो या आटा आटा ले सकते हो या दोनों मिक्स ले सकते हो। क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब जब ये आधा सिक जाएगा ना, उसके बाद हम इसमें और घी डालेंगे, क्योंकि हम अगर पहले से ही ज़्यादा घी डालेंगे ना तो इसको सिकने में बहुत टाइम लगता है, तो वो मेरे पास नहीं है। <laughs> तो मैंने इसको पहले कम घी में इसको भून लिया था आटे को, उसके बाद मैंने इसमें और घी ऐड किया और अभी मैं इसमें घी और भी ऐड करूँगी, तो वो मैं आपको बाद में बताती हूँ कैसे करना है वो। तो इसमें मैं कम कम घी ऐड कर रहा है अपने हिसाब से, क्योंकि मुझे वो ज़्यादा सही लगा। आपको किस तरह से बनाना पसंद है वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। इसमें अगर आपके कम घी की वजह से डरी या कुछ ऐसे कुछ दिखे ना, तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें। जब हम लड्डू बनाएंगे वो हाथों से मैश करने पे सारे फूट जाते हैं, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। तो ये देखिए मैंने सारे नट्स को ठंडा कर लिया है। अब मैं इनको दो भागों में डिवाइड करूँगी। मैं दो तरह के लड्डू बनाऊँगी। तो इसमें मैं क्या करूँगी, ये वाले लड्डू मैंने इसको बारीक पीसा था तो इसमें से तेल निकल गया था इस तरह से बादाम का ना, तो वो मैंने इसमें यूज़ किया है। और इसमें मैंने शक्कर, आप अपने टेस्ट के अनुसार, अगर आप कम मीठे खाते हो तो कम और ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा। वैसे मार्केट में शाही परफेक्ट के मिलते हैं, वो ही मैंने इसमें रेशियो यूज़ किया है।
तो हम इसमें एक कटोरी के समथिंग शक्कर डाल देंगे, मतलब आप मानो तो ढाई सौ ग्राम शक्कर मैंने इसमें डाली है। आधी मतलब ढाई ढाई सौ ग्राम का इसमें रेशो होगा। तो ऊपर घी का वेट ज़्यादा होता है तो वो इसमें ज़्यादा ही होगा। ड्राई फ्रूट में घी एब्जॉर्ब कर लिया है क्योंकि हमने उसको तला था तो उसमें घी ज़्यादा हो गया। अब इसमें हम गर्म घी थोड़ा सा और ऐड करेंगे। तो बस आप इसमें घी या शक्कर या आटा थोड़ा ऊपर नीचे हो जाए तो आप डरना बिल्कुल भी नहीं, मस्त बनते हैं क्योंकि इसमें घी है और शक्कर है। मैंने इसमें यहाँ देसी बूरा यूज़ किया है। तो प्लीज़ अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करते जाना मेरे चैनल को। ये हाँ देखिए, ये वाले ड्राई फ्रूट मैंने कम मिक्सी को किस तरह से चलाना है, बिल्कुल चलाना बंद करना, चलाना बंद करना, इस तरह से चलाओगे तो आपका ये दानेदार इस तरह से बन जाएगा। तो ये मैंने बच्चों के लिए बनाया क्योंकि बच उसमें बादाम का फ्लेवर आ जाएगा तेल का ना, तो बच्चे शायद ना खाएं। तो मैंने दो तरीके से बनाए थे। तो मैंने आधा आटा उसमें यूज़ किया, आधा इसमें किया। तीन कटोरी मैंने, तीन कटोरी की समथिंग मैंने आटा लिया था और आधा कटोरी ऐसे, आधा एक कटोरी बेसन था। मतलब इस तरह से मैंने नाप तोल के नहीं लिया, सही बता रही हूँ मैं आपको। ऊपर नीचे हो जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपके लड्डू अच्छे बनेंगे। घी बस इस तरह से होना चाहिए कि आपके लड्डू बंध जाए, बस, और कोई टेंशन नहीं है। तो घी तो हम यहाँ ज़्यादा भी हो जाएगा तो भी चलता है हमारे यहाँ तो। तो बस इसको मिक्स किया, इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा और घी, जिससे अच्छे से बाउंडिंग इसकी अच्छे से बन जाए और ये बांधने में आसान हो जाए, क्योंकि सर्दियों में घी बहुत जल्दी जम जाता है। तो इसमें हम थोड़ा सा गरम गरम ही इसको बांधेंगे और गरम घी ही डालेंगे ऊपर से, तो इसको बनाने में बहुत आसानी होगी आपको। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो इसी में सेट हो जाएगा, वो लड्डू बिल्कुल नहीं बनेंगे। अगर आप चाहो तो इसी तरह से भी आप बॉक्स में भर के रख दें और चम्मच से खाएं, वो भी बहुत टेस्टी है। बट मैं इस तरह से इसलिए बना के रख देती हूँ कि अगर जब बच्चों को हलवा खाना है ना, तो डाला और पानी डाला गर्म और बना के उनको दे दिया। और टिफ़िन में भी आप डाल सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक तो ज़रूर करें। Thank you, bye.